दोस्तों इस पक्ची के सारे अंडे एक खोखले पेड़ के अंदर घुश जाते हैं जिसके बाद वो पक्ची अंडे को निकालने का प्रयास करती है लेकिन वो अंडे उस पेड़ के बहुती नीचे तक चले जाते हैं जिसके बाद वो पक्ची उस पेड़ को गिराने के लिए थोड़ा हाथ पेर मारती है लेकिन वो पेर तो गिरने का नाम ही नहीं लेता जिसके बाद वो पक्ची अपने नुकिले चौँच से उस पेर को काटने का सोचती है और वो अपने नुकिले चौँच से पेर को काटने लग जाती है जिसके बाद वो पेर कट भी जाता है आगे क से माख लिए एक लाइक तो करी देना